अब जानते हैं कि पेंड्राइव क्या है और पेंड्राइव किसे काम करता है आप मैंसे बहुत सारे लोग होंगे जो कि छोटी सी ड्राइव का इस्तेमाल करते होंगे अपने डॉक्युमेंट्स या फाइल्स को एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ट्रांसफर करने के लिए जिसका मतलब कि इसे आसानी से ट्रांसफर किया जा सकता है एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन तक इसका डिजाइन बहुत ही कॉमपेक होता है और यह पेंड्राइव का दिखाए पड़ता है इसलिए इसे पेंड्राइव भी कहा जाता है पेंड्राइव को पूरी दुनिया म द्वारा computer में connect किया जाता है जो की computer motherboard पर available होते है इन device इसको external power supply की ज़र्वत ही नहीं है क्योंकि ये power directly USB port से ही लेते है अपरेट करने के लिए पेंडरा के features के बारे में अगर बात करें ये बहुत से materials जैसे के plastic, metal वगेरा से बना हुआ होता है इसकी लंबाई बहुत से प्रकार की होती है जैसे के 1 cm से 6 cm तक इसकी capacity 512 MB से 128 GB तक होती है इसे power USB port से मिलता है ये बहुत ही portable होता है जिससे इसे कहीं भी कभी इस्तेमाल किया जा सकता है इसकी thickness 1 cm से 3 cm तक होती है pen drive के इस्तेमाल के बारे में अगर हम बात करें तो pen drive को इस्तेमाल करना बहुत ही simple है यहाँ पर user को pen drive का एक end computer के USB port में insert करना होता है इसे insert करते ही वो activate हो जाता है pen drive activate होने पर computer के screen पर कुछ notification सो कर दिए इसका मतलब है कि आपका drive अभी system के साथ connected है एक बार drive active हो जाए फिर files को आप drag और drop या copy और paste कर सकते हैं memory में यह process बहुत ही आसान है जिसे कोई भी कर सकता है pen drive के बहुत सारे features हैं और जिनके इसे में अगर हम बात करें तो सबसे पहला है transfer files एक pen drive को एक interfacing device के इसाब से इस्तेमाल file transfer जैसे के documents, photos, mp3 वगेरा को एक system से दूसरे system तक transfer करने के लिए किया जाता है इसमें files को select करके transfer किया जाता है दूसरा है portability यह इतना lightweight और micro है कि इसे कहीं भी आराम से ले जाया जा सकता है तीसरा है backup storage सारे pen drive में password encryption features है जिससे math upon family information, medical records और photos को backup किया जा सकता है चोथा है transport data Academians, scholars, students इनका इस्तेमाल करके बड़े-बड़े files और lectures को कहीं भी transport कर सकते है पांच वा है promotional tool बहुत से companies और businesses अब इन pen drive का इस्तेमाल अपने sales को promote करने के लिए करते हैं जिससे ही उनके marketing agendaries को लोग तक पहुंचा सके है इन handy pen drive के उपर corporate logos और visual imagery दी जाती है जिने के आसानी से exhibition, state shows और conference में लोगों के सामने प्रस्तूत किया जा सके तो दोस्तों ये थी pen drive के बारे में कुछ important information तो दोस्तों आज के लिए इतना है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगाए तो लाइक और सेर धरूर कीजिएगा अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए